जय माता दी। इस वीडियो में मैं आज बात करूंगा उन लोगों की जिनको संतान सुख में हमेशा कमी बनी रहती है, यानी कि जिनको बच्चा होने में बहुत रुकावटें देखने को मिलती है और कई बार ऐसे लोगों को IVF के लिए भी जाना पड़ता है, लेकिन उसके बावजूद भी कंसीव नहीं हो पाता। संतान सुख में बेहद कमी के योग रहते हैं। किन खराब ग्रहों के कारण कौन से बुरे योग कुंडली में बनते हैं जिसके कारण इतनी बड़ी परेशानियां देखने को मिलती है और अस्पतालों के ऊपर खूब पैसा खर्च होता है, लेकिन उसके बावजूद भी ऐसे लोगों को संतान सुख नहीं मिल पाता। सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ एक योग के बारे में बात करने जा रहा हूँ। इस कुंडली में लगभग हम 3-4 योगों की बात करेंगे कि ऐसा होता क्यों है और इसके क्या उपाय करने चाहिए। सबसे पहला योग, केतुदेव जन्म कुंडली के अगर 8वें घर में बैठ जाए और साथ ही जन्म कुंडली में शनि और चंद्रमा का भी आपसी संबंध बन रहा हो, जिसके कारण केतुदेव बेहद खराब अवस्था में हो, यानी कि केतुदेव 8वें घर में खराब होकर के अगर बैठा हुआ हो और दूसरे घर के अंदर चंद्रमा विराजमान ना हो, यानी कि केतु 8वें घर में हो और दूसरे घर में चंद्रमा ना हो, तो ऐसे में ये एक ऐसा योग बनता है जिसमें संतान सुख को लेकर के हमेशा कमी के योग देता है। लेकिन इस योग के अंदर एक बात जरूर रहती है कि हो सकता है कि ऐसे लोगों के बेटी जरूर हो जाए लेकिन बेटा पैदा ना हो। इसमें बेटी के योग जरूर दे जाता है लेकिन बेटे के सुख में जरूर कमी देता है। ये तो एक बेटे के सुख के अंदर कमी आना या बेटा ना होना, ये उसके लिए योग बनता है। अब ऐसे लोगों को, अगर ऐसे लोगों के बेटी जरूर होगी, लेकिन अगर ऐसे लोग चाहते हैं कि उनके बेटा भी हो, तो ऐसे लोगों को क्या उपाय करना चाहिए? हर सोमवार दूध और चावल मंदिर में जरूर ऐसे लोगों को देते रहना चाहिए। अब दूसरे योग की बात करते हैं। चंद्रमा अगर जन्म कुंडली के 11वें घर में बैठा हुआ हो और साथ ही ऐसे लोग अगर शादी बहुत देरी से करें, खास करके 28 साल के बाद अगर शादी करें, और साथ ही अगर ऐसे लोग कहीं 30 साल के ऊपर जाकर के शादी करते हैं, यानी आफ्टर 30 अगर ऐसे लोग मैरिज करेंगे, तो ऐसे में चंद्रमा 11 वाले इंसान के लिए संतान सुख में बेहद ज़्यादा रुकावटें देखने को मिलती है, जिसमें कई बार ऐसे हालात भी बनते हैं कि खास करके मेल के लिए कि मेल के स्पर्म में उतनी ताकत नहीं रहती जिसके कारण वो एक बच्चे को जन्म दे सके। ये एक इतना बुरा योग है। इसलिए जिन लोगों का चंद्रमा 11वें घर में बैठा हुआ हो और साथ ही तीसरे घर से अगर कहीं पापी ग्रह की दृष्टि भी आ जाए, तो ऐसे लोगों को हो सके तो बहुत जल्दी शादी कर लेनी चाहिए। तकरीबन 24-25 साल में ही शादी करके बेबी की प्लानिंग, बच्चे की प्लानिंग जरूर कर लेनी चाहिए।
अब अगर चंद्रमा 11वें घर में है और संतान सुख में दिक्कत आ रही है, ऐसे लोगों को क्या उपाय करना चाहिए? सबसे पहले तो ऐसे लोगों को बुजुर्गों का आशीर्वाद जरूर लेना चाहिए, माँ, मौसी, नानी, दादी, विधवा औरतों का आशीर्वाद जरूर लेना चाहिए। और साथ ही 43 दिन लगातार एक सोने की सुई बनवाए, उसको पति पत्नी दोनों इकट्ठे ये उपाय करेंगे। एक सोने की सुई बनवा करके उसको 11 बार आग में गर्म कीजिए और फिर जैसे एक बार आग में गर्म कर लिया, फिर उसको एक कटोरी में दूध ले लीजिए, कटोरी में दूध लेके उसमें डिप करके उसको चूसे सुई को। ये एक बार एक एक करके इसको करे, 11 बार हस्बैंड करे, 11 बार वाइफ करे। ये 43 दिन का किया हुआ उपाय संतान सुख जरूर देगा। और इस बीच में एक प्रिकॉशन लेनी बहुत ज़रूरी है कि इस उपाय में हस्बैंड वाइफ दोनों फिजिकली रिलेशन इसमें नहीं बनाएंगे। अब तीसरे योग की बात करते हैं, शुक्रदेव 11वें घर के अंदर। अगर जन्म कुंडली में शुक्रदेव 11वें घर में बैठे हुए हो और खास करके खराब होकर के अशुभ होकर के बैठ जाए, तो यहाँ पर बैठा हुआ शुक्र इंसान को आलस भी देता है, पैसे की कमी भी देता है और काम को लेकर के दिक्कतें भी देता है। इसमें जो सिम्टम्स इंसान को दिखते हैं वो क्या है कि ऐसे लोगों को, खास करके मेल को, अगर कामकाज की भी प्रॉब्लम आ रही है, बॉडी में बहुत ज़्यादा आलस रह रहा है और पैसे की भी बहुत ज़्यादा कमी है, तो ऐसे लोगों को समझ आना चाहिए कि अगर ऐसे लोग बेबी की प्लानिंग, बच्चे की प्लानिंग देरी से करेंगे, लेट करेंगे, तो संतान सुख में दिक्कत आ सकती है। हो सकता है कि अगर ऐसे लोग 30, 32, 35 साल के अराउंड अगर बच्चे की प्लानिंग करते हैं तो हो सकता है उनके घर में बच्चा ही ना जन्म ले। इसलिए ऐसे लोगों को भी बच्चे की प्लानिंग या जल्दी शादी करके बच्चे की प्लानिंग बहुत जल्दी करनी चाहिए। और साथ ही शुक्र 11 के इलाज होने भी बेहद ज़रूरी है, जिसमें 27 दिन लगातार दही और थोड़ी सी रुई ये मंदिर में ज़रूर देनी चाहिए। और साथ ही जो सोने की सुई वाला उपाय पिछले योग में हमने चर्चा करी, वो वाला उपाय भी ऐसे लोगों को ज़रूर करना चाहिए। ये तीन योगों की मैंने आप लोगों के साथ बात करी। इसके साथ ही अब एक और योग की मैं आपको बताना चाहूँगा, उसकी बात करते हैं। शुक्रदेव अगर जन्म कुंडली के दूसरे घर में बैठे हुए हो और खास करके मेल की कुंडली में यानी हस्बैंड की कुंडली में अगर शुक्रदेव दूसरे घर में हो और शुक्रदेव दूसरे घर में खराब अगर हो जाए, तो ऐसे में कहते हैं कि ऐसे मेल की कुंडली में अगर ये योग बन रहा हो, हस्बैंड की कुंडली में ये योग बन रहा हो, तो उसकी वाइफ को एक तरह से इस प्रकार की प्रॉब्लम रह सकती है कि जिसके कारण वो बच्चा ही पैदा ना कर सके। यानी इसमें लाल किताब में साफ लिखा हुआ है कि औरत बांझ होगी, यानी कि बच्चा पैदा ना हो सके, इस तरह के बुरे योग देखने को मिलेंगे। अब इसमें क्या उपाय करना चाहिए? ऐसे लोगों को शुक्रवार के दिन गौशाला में जाकर के एक ही दिन में कम से कम 100 गायों को हरा चारा जरूर खिलाना चाहिए। अगला उपाय, 43 दिन लगातार 2 किलो आलू हल्दी से पीले करके गाय को जरूर खिलाने चाहिए। मात्र अगर आप ये उपाय करते हो और ये बुरे योग अगर जन्म कुंडली में बने हुए हैं और साथ में उसके ये उपाय अगर कर लिए जाए तो संतान सुख जरूर मिलेगा। और परमात्मा ने चाहा, माता रानी ने चाहा तो आपको IVF के लिए भी नहीं जाना पड़ेगा, आपको परमात्मा IVF के बिना ही संतान सुख जरूर देगा। अगर आप IVF के लिए जाते भी हो, उसमें भी अगर रुकावटें आ रही है, कंसीव नहीं हो पा रहा, तो इन बुरे योगों के कारण अगर रुकावटें आ रही है तो यही उपाय करने से आपको बच्चे का सुख जरूर मिलेगा। इजाजत दीजिए, जय माता दी।